hello friends, मैं Mansi Maurya and now you are watching M dot M education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने जा रहे हैं। कौन से क्लास से? class 10th के साइंस सब्जेक्ट, जिसमें से हमें किस किसमें किसमें से इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे, chemistry and physics, chemistry and physics के इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे। इट मीन्स यार हम biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात कर चुके हैं। और जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं पार्ट सेकंड चल रहा है, इट मीन्स हम पार्ट फर्स्ट देख चुके हैं। और पार्ट फर्स्ट में हम क्या देख चुके हैं, biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक। और यार हाँ, मैं आपको बता दूं कि ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको बताऊंगी ये आपके compartment exam के पॉइंट ऑफ व्यू से ही होंगे, तो डोंट वरी अबाउट इट। मैं आपके कंपार्टमेंट, जैसा कि जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि यार डोंट वरी, मैं आपके compartment exam की प्रिपरेशन करवाऊंगी, तो हाँ यार मैं अपनी बात पे अडिग हूँ और मैं आपकी प्रिपरेशन भी करवा रही हूँ। बस हाँ, लास्ट के चार दिन मैंने वीडियो को इसलिए अपलोड नहीं किया था। हाँ I know आपको लग रहा होगा कि मैं लेट कर रही हूँ, बट यार ऐसा नहीं है, मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी, दैट्स वाई मैं जो है चार दिन थोड़ा रेस्ट पे थी। और जैसे ही मेरी तबीयत थोड़ी ठीक हुई है, मैं इसलिए मैं chemistry और physics, आपको याद होगा मैंने biology, biology वाले लेक्चर में बोला था कि मैं सारी चीज़ें इसलिए अलग-अलग करूँ जिससे जो है आप सारी चीज़ें सेपरेट रहें, आप कंफ्यूज ना हो। तो यार यहाँ पे मैं chemistry एंड physics दोनों इसलिए लेके आई हूँ कि मेरी तबीयत अभी जो है बहुत सही नहीं है, तो मैं यहाँ पे chemistry एंड physics दोनों बता दे रही हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी तबीयत फिर से ख़राब हो जाए और ऐसे चार चार पाँच पाँच दिन का गैप जाए, तो फिर यार ऐसे तो सही नहीं होगा। तो इसलिए मैं आप लोगों का पूरा तैयार करवा दे रही हूँ। class 10th, class 10th मैं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दे रही हूँ, तो यार आप पढ़ते रहिए और उसके बाद मैं ट्वेल्थ की सारी चीज़ें बताऊँगी। ओके, और हाँ, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट बात और है, वो क्या है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उसमें कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये यहाँ पे मैं जो आपको बताऊंगी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, और वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी गई है उसमें कुछ most and most important question हैं जो कि यार आपको सॉल्व करने हैं। मैं बता रही हूँ आपके compartment exam के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं यहाँ सारी चीज़ें बता रही हूँ, तो यार देखिएगा, ज़रूर देखिएगा। वो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, उन्हें ज़रूर सॉल्व करिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है। और हाँ, chemistry एंड physics दोनों के क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। और biology, जैसा कि मैं आपको बोल चुकी हूँ कि biology वाला वीडियो मैंने पहले ही बना दिया है, अपलोड हो चुका है, होप है आप देख भी चुके होंगे, और अगर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। ओके, तो यार देखते हैं कि हाँ ये जो chemistry एंड physics है इसमें से compartment exam के लिए आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखिएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यार मैं यहाँ पे जितना बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपके एग्ज़ाम के लिए। और हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा, मैंने आपको लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करवाए थे, डोंट नो आपने सॉल्व किए या नहीं किए। और हाँ, अगर जिन स्टूडेंट ने वो पेपर सॉल्व कर लिए होंगे लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर, मैंने आपको physics, सॉरी physics का तो नहीं दिया है मैंने, chemistry, biology एंड math मैं आपको वापस से बोल दे रही हूँ, chemistry, biology and math, ये इतने सारे क्वेश्चन पेपर, ये तीन सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर, लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर मैंने आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, साथ में इनके सॉल्व भी हैं। तो यार अगर आप लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर और यहाँ पे जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं बता रही हूँ, और chemistry सॉरी biology में मैंने आपको 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे और यहाँ पे मैं वापस से आपको chemistry एंड physics दोनों में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रही हूँ। तो यार अगर आप लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लेते हैं और यहाँ पे जो क्वेश्चन मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं उन्हें सॉल्व कर लेते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो यार ये तीन चीज़ें जितना मैं बता रही हूँ, अगर आप इतना ऑनेस्टली इतना कर लेते हैं तो यार compartment exam तो क्या आप कोई भी एग्ज़ाम दे लीजिए, आपको अच्छे मार्क्स लाने से कोई रोक नहीं सकता है। इनफैक्ट आपके बहुत ही ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे। और हाँ ध्यान रहे, ऑनेस्टली सॉल्व करना है आपको। और हाँ ध्यान रहे, जो मैंने लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको दिए थे ना, उन्हें कैसे सॉल्व करना है वो मैंने वहाँ पे बता रखा है। तो यार मुझे बोलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो प्लीज़ यार वो वाला वीडियो जाके आप देखें। और यहाँ पे हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहे हैं chemistry एंड physics के। और वापस से मैं बोल रही हूँ biology का मैंने बता रखा है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ के, class twelfth chemistry and biology. यार तबीयत की वजह से मैं थोड़ा लेट हो गई, अदरवाइज़ अभी तक आपको वीडियो मिल चुका होता और आप सॉल्व कर रहे होते। ओके, वैसे तो मैं बहुत ज़्यादा लेट नहीं हुई बिकॉज ऑफ अभी तो आपके पास लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर रहे होंगे, आप वो सॉल्व कर रहे होंगे। और biology वाले जो स्टूडेंट रहे होंगे उन्हें सॉरी, और यहाँ पे साइंस में आपको biology के, biology के जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड 20 क्वेश्चन वहाँ पे मैंने दिए थे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये सारी चीज़ें होप है आप इन 4-5 दिनों में सॉल्व कर चुके होंगे। तो यार अभी यहाँ पे फ्रेश तरीके से आपको chemistry एंड physics मिल रहा है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट चैप्टर क्या है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट चैप्टर से क्या-क्या पढ़ना है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन में आप देख लीजिएगा टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा आपको जो है टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में मान के चलिए आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मान के चलिए जैसे मतलब कोई रिएक्शन दी होगी आपको, तो फिर उसमें आपको उस रिएक्शन का नाम बताना होगा, उस रिएक्शन को पहचानना होगा। तो यार सारी रिएक्शन आप देख लीजिएगा, ओके, मतलब आपको रिएक्शन पहचानना होगा, ओके। और फिर उसके बाद क्या है, effects of oxidation in daily life, corrosion and rancidity, इसे भी आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। और हाँ, अगर आप मल्टीपल क्वेश्चन कर लेते हैं, मल्टीपल क्वेश्चन वैसे तो मस्ट है, उसे भी ज़रूर करिएगा। अगर आप उन्हें तैयार कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। एंड सेकंड चैप्टर क्या है आपका, एसिड बेसिस एंड साल्ट। तो यहाँ पे आप देख लीजिए क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके इस चैप्टर में, इंडिकेटर्स इफेक्ट ऑन एसिड और बेसिस, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है।
तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में तो वैसे तो यही क्वेश्चन में भी यही क्वेश्चन पूछे जाएँ आपसे, strong acid and weak base जब मिलाते हैं तो क्या होता है। वैसे तो मैंने अभी कुछ क्वेश्चन देखे हैं तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं, तो देख लीजिएगा आप। Okay, adding water to acid, तो यहाँ पे आपसे ये पूछा जा रहा है कि हम वाटर को एसिड में ऐड करते हैं या फिर एसिड को वाटर में ऐड करते हैं। तो यार ये बात तो आपको पता ही है कि हम वाटर को एसिड में डालते हैं, अदरवाइज़ क्या हो जाएगा, फ्लैश आउट हो जाएगा अगर हम क्या करते हैं कि वाटर को एसिड में डालते हैं तो। तो आपको तो पता है कि हम जो है वाटर को एसिड में तो डालते नहीं हैं, है ना। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो रही हैं। केमिकल फ्रॉम कॉमन सॉल्ट, तो ये भी देख लीजिएगा। Water of crystallization, water of crystallization से कुछ क्वेश्चन बनेंगे, उन्हें भी देख लीजिएगा आप। वैसे ये सारी चीज़ें जो है मैंने आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्वेश्चन पेपर देखने के लिए मिलेगा उसमें जो है आपको इनसे सबसे रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएंगे। Okay, pickles and curd not stored in copper utensils, why, क्यों? आप इस ये सारी चीज़ें आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। और हाँ, फिर उसके बाद क्या है, मेट <clears throat> यार मेरे गले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो मैं प्रॉपर तरीके से बोल नहीं पा रही हूँ, तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा। Exception case of metal and non metal, okay, इसे भी आप देख लीजिएगा। यहाँ पे जो है एक्सेप्शन केसेस देख लीजिएगा। और क्या है, physical property, chemical properties of metals, ये तो यहाँ पे लिखा गया, लिखा ही गया है। यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। फिर उसके बाद क्या है, रिएक्टिविटी सीरीज़, रिएक्टिविटी सीरीज़ वैसे तो इसमें बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, एक नज़र आप ऐसे देख लीजिएगा। Properties of ionic compound, refining of metal, इसका प्रोसेस पूरा देख लीजिएगा, रिफाइनिंग ऑफ मेटल। वैसे इसमें देख, वैसे इसमें रिफाइनिंग ऑफ मेटल में देख लीजिएगा इलेक्ट्रोलाइसिस जो है मोस्ट है, लेकिन हाँ आप सारी चीज़ें एक नज़र देख लीजिएगा। Okay, carbon and its compound, carbon and its compound में देख लीजिएगा वर्सेटाइल नेचर, कार्बन का वर्सेटाइल नेचर देख लीजिएगा। और फंक्शनल ग्रुप जिसमें जैसे कि इसमें अल्कोहल हो गया, एल्डिहाइड, हेलोजन, कीटोन, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा फंक्शनल ग्रुप में। तो फंक्शनल ग्रुप तो मस्ट है ही, आप देख लीजिएगा। Chemical properties of carbon compound, chemical properties as well as थोड़ा बहुत फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी देख लीजिएगा। ओके, और फिर उसके बाद क्या है, सोप एंड डिटर्जेंट। तो यहाँ पे सोप एंड डिटर्जेंट में आप जो है difference between soap and detergent देख लीजिएगा, और दोनों कैसे कैसे सोप कैसे बनते हैं, डिटर्जेंट कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप, तो यहाँ पे देख लीजिएगा, मतलब कि इसका, हाँ पहली बात तो आप इस, इसका जो है स्ट्रक्चर तो देख ही लीजिएगा, और जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है कि ये सफाई कैसे करता है वो भी देख लीजिएगा, बट एज वेल एज आप जो है स्ट्रक्चर भी देखिएगा। ओके, और फिर उसके बाद क्या है, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, यार बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल, इसमें तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, है ही नहीं इसमें। और फिर क्या है, modern periodic table, trend, trend तो ज़रूर याद करिएगा। ट्रेंड, ट्रेंड में याद ही क्या करना है, बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, डिफ़िकल्ट है नहीं, एक बार, एक बार आप जो है नज़र डालिएगा।
थोड़ा क्या करिएगा आप, मतलब एक ट्रिक, किसी ट्रिक के हिसाब से देखिएगा तो आपको आसानी से समझ में आएगा। ओके, रट्टा, रट्टाफिकेशन पे तो बिल्कुल मत जाइएगा वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। यहाँ पे मैं जो ये बात बोल रही हूँ ना, थोड़ा ध्यान से सुनिए, रट्टाफिकेशन पे बिल्कुल मत जाइएगा। ओके, कॉन्सेप्ट क्लियर रहिएगा, ट्रेंड, ट्रेंड जरूर याद करिएगा, metallic and non metallic character, तो आप, तो आप पीरियोडिक टेबल में देख लीजिएगा metallic and non metallic character. फिर उसके बाद आप कहाँ आ गए, फिर उसके बाद आप डायरेक्ट कहाँ आ गए, टेंथ चैप्टर पे। ओके, आप कहाँ पहुँच गए, टेंथ चैप्टर पे। तो यार इट मीन्स हम यहाँ पे बीच में कुछ चैप्टर छोड़ रहे हैं, जो चैप्टर किसके थे, biology के चैप्टर थे। तो यार वो तो मैं आपको स्टार्टिंग में ही बोल चुकी हूँ कि biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, और जिस वीडियो में biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने बता रखे हैं उसी में biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में biology के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं। तो यार इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई, आप biology का वीडियो देख सकते हैं या फिर आप चैनल को विजिट कर लीजिए। बट हाँ, biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने अपलोड कर दिए हैं। ओके, यही कोई 3-4 दिन पहले, तो आप देखे होंगे, और अगर नहीं देख रखे हैं तो प्लीज़ जाके देखिए। ओके, और हाँ, लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ओके, और यार वो वीडियो भी मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है, आई होप आप सॉल्व कर रहे होंगे या फिर आप सॉल्व कर चुके हैं, और अगर नहीं सॉल्व किए हैं तो प्लीज़ यार जाके उन्हें ज़रूर सॉल्व करिए, बहुत ही यूज़फुल तरीका है। लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर यार, जैसा कि मैं आपको हमेशा से बोलती आई हूँ कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन रिपीट होते हैं। याद रखिए अगर लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर और जो क्वेश्चन मैंने प्रोवाइड करवाए हैं, ये इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक यार अगर आप देख लेते हैं तो वाकई में आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे अगर आप ऑनेस्टली सॉल्व करते हैं तो। Okay, law of reflection light में देख लीजिए आप, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, और फिर उसके बाद ray diagram by mirror, mirror lens दोनों का रे डायग्राम आप जो है तैयार कर लीजिएगा। ओके, और फिर उसके बाद क्या है, अगर हम न्यूमेरिकल की बात करें तो न्यूमेरिकल जो है मिरर, न्यूमेरिकल जो है मिरर फार्मूला और लेंस फार्मूला दोनों पे आ सकता है अगर हम न्यूमेरिकल की बात करें। Law of reflection and refractive index देख लीजिएगा। तो ये तो मैंने बताया है कि रे डायग्राम जो है आपको लेंस और मिरर दोनों का तैयार करना है। पावर ऑफ लेंस इसे भी आप देख लीजिएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल मिरर फार्मूला और रे रे फार्मूला दोनों से बन सकते हैं, तो उन्हें आप देख लीजिएगा। ओके, एंड यहाँ पे आपका कौन सा चैप्टर है, chapter number 11, human eye and colourful world. तो यार यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 2021, 2021 में cbse board ने ये, ये वाला जो टॉपिक है आपका ना ह्यूमन आई, इसे हटा दिया है। cbse board ने ह्यूमन आई हटा दिया है। और हाँ ध्यान रखिएगा ह्यूमन आई, अगर आप, आपका ये वाला जो कंपार्टमेंट होगा फर्स्ट कंपार्टमेंट, इसमें मे भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि आप तो 2020 वाले ही बच्चे हो, है ना, तो 2020 वाले बच्चों से हो मे बी ये सारे क्वेश्चन पूछे जाएं। बट हाँ अगर आप जब वैसे तो ऐसा करिएगा ही मत कि आपको आप ये compartment exam फेल हो जाओ। और हाँ, जब आप सेकंड compartment exam देंगे 2021 में, 2021 से तो ये क्वेश्चन हट चुका है, तो फिर आपके में भी ये ह्यूमन आई तो आएगा नहीं। तो यार अभी आपको यही पढ़ना है, तो इसलिए, इसलिए यहाँ पे मैंने ह्यूमन आई दे दिया है। बट हाँ, 2021 में cbsE board ने ह्यूमन आई को पूरी तरह से हटा दिया, बट यहाँ पे कलरफुल वर्ड है। biology में जैसा कि मैंने आपको biology में बताया था कि control and coordination control and coordination पूरी तरह से हट चुका है। सोर्स ऑफ एनर्जी ये चैप्टर भी आपका हट चुका है, और यहाँ से ये टॉपिक ह्यूमन आई वाला हट चुका है। बट किसके लिए, 2021 में जो बोर्ड एग्जाम देंगे, मैं आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए बता दे रही हूँ। बट आप, बट यार यहाँ पे क्या करना है, आपको तो पढ़ना है, तो मैं आपके पॉइंट ऑफ व्यू से चल रही हूँ, आपके compartment exam के पॉइंट ऑफ व्यू से चल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने आपके लिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे रखे हैं, और यहाँ से भी आपके लिए क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है ह्यूमन आई से। ओके, तो आपको तो पढ़ना है, तो फिर आप सारी बातें भूल जाइए। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या क्या पढ़ना है, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसोबायोपिया। तो इन तीनों चीज़ों को तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसमें आपको क्या पढ़ना है, कॉजेज पढ़ना है, कैसे ठीक करें, कौन से लेंस से ठीक हो सकता है, तो इसमें ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है। Okay, reflection through a glass prism, इसको भी पढ़ना है आपको। ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स, तारे कैसे चमकते हैं। और फिर उसके बाद आपको क्या पढ़ना है कि रेड कलर डेंजर का साइन क्यों होता है, और हमें स्काई, आसमान जो है वो ब्लू क्यों दिखता है, और क्लियर डे में हमें स्काई जो है ब्लू क्यों दिखता है, बादल वाइट क्यों दिखते हैं। और फिर उसके बाद आपको क्या पढ़ना है, why colour of sun appears red during sunrise and sunset, what is Tyndall effect. Tyndall effect आप देख लीजिएगा, ये तो भाई बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं, टिंडल इफेक्ट में आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे इलेवन चैप्टर से आपके इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ते हैं यार। ये तो आप बिल्कुल मत सोचिएगा कि मैंने एनसीईआरटी से सारी बातें उठा के रख दी, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, क्योंकि आप जब एनसीईआरटी साथ में लेके बैठोगे ना तब आपको समझ में आएगा कि कितनी सारी चीज़ें यहाँ पे कट हुई हैं और वाकई में इम्पॉर्टेंट टॉपिक ही यहाँ पे दिए गए हैं। ओके, तो अगला चैप्टर आपका क्या है, इलेक्ट्रिसिटी है। इलेक्ट्रिसिटी में आपका कौन-कौन सा चैप्टर आ गया है, ओम्स लॉ। ओम्स लॉ में जो है एसआई यूनिट, एसआई यूनिट के साथ ही तैयार करिएगा आप ओम्स लॉ को। और यहाँ पे advantage of parallel combination over series combination, filament of electrical bulb, electric fuse and electric power, तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। न्यूमेरिकल ऑफ हीटिंग इफेक्ट, तो यहाँ से जो है आप थोड़े से न्यूमेरिकल भी देख लीजिएगा। वैसे तो मैं न्यूमेरिकल पे जो है बहुत ज़्यादा वो नहीं करती हूँ, बिकॉज ऑफ क्या होता है कि न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल से जो है मतलब हाँ नंबर जो आते हैं सॉलिड आते हैं, बट आप क्या करिएगा कि यार कहीं ना कहीं आपकी साइंस थोड़ी वीक थी, दैट्स वाई क्या हुआ है, किसी भी रीज़न से रही हो, फिर चाहे मतलब आपकी तबीयत ख़राब हो गई हो, या फिर आपने फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड किया हो, या फिर आपने किसी और सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस कर दिया हो, तो इन्हीं कुछ रीज़न की वजह से एक्स वाई जेड रीज़न आपकी साइंस थोड़ी कमज़ोर थी।
तो यार आप क्या करिएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करिएगा, थ्योरी पोर्शन पे ज़्यादा फोर्स कर, थ्योरी पोर्शन पे ज़्यादा फोकस करिएगा। थ्योरी पोर्शन जब अच्छे से तैयार हो जाए उसके बाद न्यूमेरिकल पे जाइएगा और यहाँ पे देख लीजिएगा न्यूमेरिकल वैसे तो जहाँ से ज़्यादा आते हैं वही चीज़ें मैंने दी हैं। ओके, एंड नेक्स्ट चैप्टर क्या है, थर्टीन चैप्टर में आप देख लीजिए magnetic effect of current, magnetic field and different causes with the help of right hand thumb rule. देख लीजिएगा difference between electromagnetic and paramagnetic magnet. और यहाँ पे ये क्वेश्चन आप देख लीजिएगा और यहाँ पे ये टॉपिक आप देख लीजिएगा, difference between electromagnetic and paramagnet magnet, alternate and direct current, Fleming, यहाँ पे लेफ्ट हैंड राइट हैंड दोनों का रूल देख लीजिएगा, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट्स देख लीजिएगा और यहाँ पे डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट्स देख लीजिएगा। नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं, चैप्टर नंबर 14। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 2021 में जो बोर्ड एग्जाम देंगे उनके चैप-, उनके सिलेबस में ये चैप्टर पूरी तरह से हटा दिया गया है। तो यार आपको तो compartment exam में ये चैप्टर पढ़ना ही पढ़ना है, तो इसलिए मैंने इसके भी इंपॉर्टेंट टॉपिक दे दिए हैं। Okay, qualities of good source of energy, biomass and biogas along with advantage. और यहाँ पे आपका अगला चैप्टर क्या है, reasons for alternate source of energy, advantage and limitations, limitations of solar energy, geothermal and nuclear energy. इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। ओके, और यहाँ पे और इन्वायरमेंट से अच्छे अच्छे क्वेश्चन है कुछ, flow of energy between trophic levels, formation and depletion of ozone layer. तो ये सारी चीज़ तो आप शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो इसमें सब में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मेथड्स ऑफ वेस्ट डिस्पोजल, ये सारे इजी इजी चैप्टर हैं, आप अच्छे से कर लेंगे। मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल सोर्सेज, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चिपको आंदोलन, इसे आप अच्छे से देख लीजिएगा। Advantage and disadvantage of dam, harmful effect of using fossil fuels. तो यार ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा। आई होप आपको यहाँ पे ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक दिए हैं ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी कि हाँ कौन से चैप्टर से कौन से टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और हाँ यार, अगर आपने biology का इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं देख रखा है तो ज़रूर जाके देखिएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। And if you want to more videos so friends like and subscribe M dot M education YouTube channel. And thank you, thank you for watching this video. Bye bye.